हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे यहाँ पर b.ed 1st year के question paper के बारे में। जी हाँ, 2020 में जो question paper थे, जो 2020 में एग्ज़ाम हुए थे, उसके question paper के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो अगर हेल्पफुल लगे और जो आपके फ्रेंड्स हैं उनको भी ज़रूरत होगी इन question paper की, क्योंकि ये question paper अक्सर जिनको ज़रूरत होती है उनको नहीं मिलने आते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर मैं ये बता दूँ, पहले तो हर question paper में कुछ ना कुछ डिफरेंस रहता है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। और कई लोग ये नहीं जानते, सेम पैटर्न समझ के क्वेश्चन करके आते हैं तो उनके मार्क्स कम हो जाते हैं। पहली बात, यहाँ पर हर यूनिवर्सिटी का पैटर्न थोड़ा-थोड़ा चेंज रहता है। जैसा कि पिछली बार हुआ था, कई यूनिवर्सिटी ने फ़र्स्ट ईयर वालों को प्रमोट कर दिया था, लेकिन मैं यहाँ बात करने वाला हूँ राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के बारे में, जिसके एग्जामिनेशन वैसे तो लास्ट अक्टूबर में हुए थे, लास्ट अक्टूबर स्टार्टिंग नवंबर में। इस बार भी कोविड नाइन्टीन के दौर में देखिए क्या होता है। फिलहाल एग्ज़ाम तो होंगे ही होंगे, हंड्रेड परसेंट होंगे, भले ही एल यू अदर यूनिवर्सिटी पास कर दें, लेकिन यहाँ पर जो राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी है इसमें जो है एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट होंगे। तो यहाँ पर देखिए first paper, second paper, third paper की हम बात करेंगे। फर्स्ट पेपर में देखिए, और फर्स्ट पेपर की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी कम मार्क्स मिलते हैं। इसकी वजह क्या है, इसका कुछ सिस्टम पेपर का जो ऐसे आता है कि मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सेम नहीं आते, कुछ ना कुछ हर बार चेंज कर दिया जाता है, इसलिए मैक्सिमम लोगों के फर्स्ट पेपर में ही कम नंबर आते हैं। तो चलिए यहाँ पर फर्स्ट पेपर देखेंगे, नॉलेज एंड कैरिकुलम का है, थ्री आवर्स टाइम है और यहाँ पर मार्क्स दिए गए हैं। अटेम्प्ट ऑल, अब यहाँ पर सभी खंडों को करना होता है, जैसा तीन खंड दिए होते हैं, खंड अ ब सा। तो यहाँ पर देखिए पहला देखेंगे, सभी प्रश्नों के उत्तर देना है और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग पच्चीस शब्दों में। ये बात बहुत ही गौर करने वाली होती है, यहाँ पर बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा। यहाँ पर देखिए लगभग देखिए दस क्वेश्चन होते हैं एक एक नंबर का, जबकि जो सेकंड पेपर और थर्ड पेपर होता है उसमें ये नहीं होता, उसमें दो दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं और वो होते हैं दस क्वेश्चन होते हैं, वो हो जाते हैं टोटल ट्वेंटी मार्क्स के। यहाँ पर केवल फर्स्ट पेपर में ऐसा होता है जो कि एक एक नंबर के दस क्वेश्चन होते हैं और ये शॉर्ट में करना होता है, दो दो, दो से तीन चार लाइन तक बहुत है। शिक्षा तथा साक्षरता में अंतर क्या है, नेक्स्ट आगे हम बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, अविधा से क्या तात्पर्य है। नेक्स्ट है प्रयोजनवाद का शाब्दिक अर्थ लिखिए। नेक्स्ट है आध्यात्मिक राष्ट्रवाद से क्या तात्पर्य है। फिर नेक्स्ट है अभौतिक संस्कृति से क्या तात्पर्य है यहाँ पर। नेक्स्ट है ओटोवे के अनुसार शैक्षिक समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा को परिभाषित करना है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन। पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या में अंतर, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है। कई सारे रिपीट होते हैं, लेकिन शॉर्ट में आपको तीन से चार क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जो रिपीट नहीं होते हैं, एकदम नए बेस पे पूछ लिए जाते हैं, जो लोगों को कंफ्यूज कर देते हैं। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक मूल्य क्या है, वैदिक शिक्षा की मुख्य विशेषताएं। अब देखिए दस क्वेश्चन हो गए। अब सेक्शन बी की हम बात करेंगे। यहाँ पर सेक्शन बी में देखिए क्या है, इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन ऐसे होते हैं, थोड़ा सा शॉर्ट टाइप में, मतलब कि जो वेरी शॉर्ट है उनसे थोड़ा लॉन्ग। तो देखिए क्या होते हैं इसमें, सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आठ है ना, आठ आठ नंबर के पांच क्वेश्चन आपको करने होते हैं जो और में करके दिए होते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, शिक्षा की प्रकृति और संस्कृति, संक्षिप्त संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। और और में क्वेश्चन नीचे दिया गया है, सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए शिक्षा क्यों आवश्यक है। ऐसे और में दिए होते हैं, इसमें एक क्वेश्चन करना होता है। फिर नेक्स्ट ऐसे ही है, शिक्षा में दर्शन की आवश्यकता। नेक्स्ट है प्रकृतिवाद। अब यहाँ पर प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद है ना, ये सब जो आदर्शवाद, ये चारों वाद बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनसे मैक्सिमम क्वेश्चन बनते हैं, जो कि आपके सिलेबस में यही है चार यूनिट। फिर एक अच्छे पाठ्य पुस्तक की विशेषताओं को बताना है, और मैं नीचे दिया है वेदांत शिक्षा के बारे में। नेक्स्ट है राष्ट्रीय एकता के उन्नयन में शिक्षा की भूमिका। फिर नेक्स्ट है प्रयोजनवादी शिक्षा दर्शन का मूल्यांकन। फिर सिक्स नंबर क्वेश्चन है, शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर के विचारों का प्रतीक है, टिप्पणी करें। अब इसमें खास एक बात देख लीजिए, क्वेश्चन वन में क्या था, दस क्वेश्चन थे एक एक नंबर के, है ना, वो टोटल क्या था, बीस नंबर का। लेकिन सेकंड पेपर में क्या होता है, दो दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं और वो स्टार्टिंग में, सॉरी यहाँ पर दस नंबर है ना, ये हो जाते हैं बीस नंबर के। तो यहाँ पर ये जो सेकंड क्वेश्चन हम और करके पढ़ रहे थे, इसमें आठ आठ नंबर के हैं ये इस वाले में, है ना, और इसमें क्या हो जाते हैं, वही मार्किंग कम कर दी जाती है सेकंड पेपर में। तो इन सब चीज़ों को गौर करते हुए पेपर का पैटर्न लिखना होता है। अगर मार्क्स ज़्यादा हैं तो थोड़ा सा लॉन्ग लिखना होगा, अगर कम है तो उसको उसी हिसाब से शॉर्ट में। फिर खंड सा में देखिए, दो प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं यहाँ पर 500 शब्दों में, और ये पंद्रह पंद्रह नंबर के होते हैं क्वेश्चन। अब इसमें देखिए क्या होता है, आपको चार से पाँच पेज तक, पाँच पाँच पेज का एवरेज में आपको क्वेश्चन लिखना होता है, इसका आंसर पाँच पेज का, तभी आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कभी कभी फोर क्वेश्चन देते हैं, इस पार्ट में दो करने होते हैं, कभी कभी फाइव क्वेश्चन देते हैं। तो पहला है यथार्थवादी शिक्षा के गुण दोष, फिर है शिक्षा और आधुनिकीकरण, शीर्षक पर एक निबंध। फिर नेक्स्ट है वर्तमान शिक्षा के संबंध में बौद्ध दर्शन के शैक्षिक निहितार्थों की विवेचना।
फिर है दस नंबर, उत्तम सामाजिक व्यवस्था के सृजन तथा संचालन में आदर्शवाद के महत्व तथा योगदान की विवेचना। तो देखिए यहाँ पर चार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए बढ़ते हैं बिना टाइम गवाए सेकंड पेपर पर। यहाँ पर देखिए first B.Ed 1st year exam 2020 second paper है, psychology of learning and development. Attempt all section as per instruction, सभी खंडों के उत्तर देने हैं निर्देशानुसार। देखिए वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है यहाँ पर, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, दो दो नंबर के क्वेश्चन हमने कहे थे। देखिए यहाँ पर दो दो नंबर के क्वेश्चन हैं। तो फर्स्ट पेपर की अपेक्षा यहाँ पर हम बात करें तो जो ये वाले क्वेश्चन है थोड़ा सा आपको छः से सात लाइन के लिखने पड़ेंगे एवरेज में अगर बात करें। शुरुआत में दस क्वेश्चन ये भी होते हैं। तो देखिए ये question paper जो होता है आपका, इसमें काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें आप पढ़ के अच्छा स्कोर कर सकते हैं फर्स्ट पेपर की अपेक्षा। आपको मेहनत करनी है ज़्यादा फर्स्ट पेपर में अगर आपको ज़्यादा स्कोर लाना है। बाकी सेकंड पेपर आपका आ, मतलब कई क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं। थर्ड पेपर में भी ऐसा होता है। देखिए शैक्षिक मनोविज्ञान का प्रत्यय है, फिर अभिवृद्धि और विकास में अंतर, अभिवृद्धि और विकास मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विकास की अवस्थाएं, फिर अधिगम से आप क्या समझते हैं, अधिगम जो कि काफ़ी रिपीट होता है, और व्यक्तित्व को परिभाषित करना है, बुद्धि की आधुनिक अवधारणा क्या है, मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति के पांच लक्षण लिखने हैं, शैक्षिक रूप से पिछड़े बालकों से आप क्या समझते हैं, अधिगम का स्थानांतरण क्या है, किशोरावस्था की मुख्य समस्याओं को लिखना है। दस क्वेश्चन हो गए वेरी शॉर्ट। अब बात करेंगे हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की। देखिए यहाँ पर कैसे आते हैं। देखिए हमने बताया था पांच क्वेश्चन होते हैं, उसमें आठ आठ नंबर के थे और यहाँ पर क्या है छः छः नंबर के, है ना। तो उस फर्स्ट पेपर की अगर अपेक्षा हम इसकी तुलना करें तो फर्स्ट पेपर में क्या था, थोड़ा सा आपको ये वाले क्वेश्चन थोड़ा लॉन्ग लिखने पड़ेंगे और ये थोड़ा सा अगर हम चाहें तो एवरेज में कम कर सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट क्वेश्चन जो फर्स्ट क्वेश्चन था दो दो नंबर के, उसमें अगर आप ज़्यादा टाइम दे रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसमें आपको थोड़ा सा टाइम आपको कम देना पड़ेगा। तो चलिए इसके क्वेश्चन हम देखते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, शिक्षा और मनोविज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं, इसकी व्याख्या करनी है। और में दिया है शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र की विवेचना करनी है, बच्चों के विकास को। अब इसमें देखिए थर्ड नंबर दिया गया है, अब इसमें एक ये है, एक नीचे क्वेश्चन दिया है, तो इसमें से एक ही करना होता है जैसा आपको पता होगा। बच्चों के विकास को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। विकास के विभिन्न सिद्धांतों की विवेचना कीजिए, अधिगम को परिभाषित कीजिए और इसकी विशेषताओं को लिखना है। नेक्स्ट है अभिप्रेरणा के तत्वों की विवेचना कीजिए। फिर फाइव नंबर क्वेश्चन है, व्यक्तित्व क्या है, उसके विकास को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। फिर मानसिक स्वास्थ्य से आप क्या समझते हैं, इसकी व्याख्या करनी है। नेक्स्ट है व्यक्तित्व विभिन्नता, व्यक्तिगत विभिन्नता के प्रत्यय को स्पष्ट करना है। फिर है सृजनात्मक बालक की विभिन्न विशेषताओं की विवेचना।
फिर खंड सा पर आते हैं जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। अटैम्प्ट एनी टू, देखिए लास्ट में सब में टू करने होते हैं, कभी फाइव देते हैं कभी फोर दे देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कितने क्वेश्चन दिए गए हैं, हम देखेंगे। 500 शब्दों में इनका भी उत्तर लगभग लिखना होता है। बुद्धि से आप क्या समझते हैं? व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण एवं सामूहिक बुद्धि परीक्षण में अंतर स्पष्ट कीजिए। अनुबंधन क्या है? पावला के अधिगम के सिद्धांत की व्याख्या करनी है। तो यहाँ पर जो अधिगम के सिद्धांत हैं, जो पावलाव हैं और उनका और स्किनर और थॉर्नडाइक, तीनों में से एक जरूर आता है, आपको बहुत ही ध्यान से इनको तैयार करके रखना है। नेक्स्ट है समूह गतिशीलता से आप क्या समझते हैं? कक्षा में समूह संबंध सुधारने की प्रविधियां क्या हैं? नेक्स्ट है समायोजन के प्रत्यय की विवेचना कीजिए, समायोजन की विभिन्न युक्तियों को लिखिए। तो यहाँ पर सेकंड पेपर भी फिनिश होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नेक्स्ट question paper के साथ। लेकिन ये याद रखिए कि कितने मार्क्स अगर आप ला रहे हैं तो आपका अच्छा परसेंटेज बनेगा। देखिए फर्स्ट पेपर में क्या होता है, मैक्सिमम 80 में से 50 एवरेज आते हैं लोगों के, बहुत अच्छा करते हैं तो 55 तक पहुंचते हैं लोग, वरना फर्स्ट पेपर में पता नहीं ऐसा उसका पैटर्न ही होता है ना, उसमें कम स्कोर होता है। वहीं सेकंड पेपर में लोग 60-65 तक जाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, और थर्ड पेपर में भी ऐसे ही एवरेज हो जाता है। बाकी आपके ऑप्शनल पेपर होते हैं, जैसा कि आपको पता है b.ed में। यहाँ पर हमने स्टार्टिंग के दो पेपर की बात करी है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको हेल्पफुल लगी हुई question paper, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।